आज से हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, chapter9, ठीक है। chapter9 हमारा क्या है, Electromagnetic induction। तो उसका आज हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन ओपनिंग करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या बोलता है question number 1, the basic requirement for inducing EMF in a coil is that. बोलता है कि आपको बताना है कि वो बेसिक रिक्वायरमेंट, वो बेस, वो बेसिक ज़रूरत क्या है कि किसी कॉइल में हमको ईएमएफ इंड्यूस करने के लिए एक बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होता है कि किसी भी कॉइल में हम ईएमएफ इंड्यूस कर सकें। तो उसके लिए सॉल्यूशन है कि ये तो आपको पता ही होगा कि अगर हम फिगर से देखें कि अगर हम कोई मैग्नेट लेते हैं, ये साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल मैग्नेट का, और यहाँ पर हम एक कॉइल लेते हैं, ठीक है। कॉइल में एक हम डिफ्लेक्शन मतलब कुछ भी चेंज हो उसके लिए हम एक गैल्वेनोमीटर लगा लेते हैं, क्योंकि हमको क्या बोल रहा है, इंड्यूस ईएमएफ, ईएमएफ मतलब वोल्टेज देखना है कि इंड्यूस होता है कि नहीं किसी कॉइल में, तो उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है। तो ये आपका हो गया कॉइल। कॉइल पे हम क्या करते हैं, कुछ वाइंडिंग इस तरह से कर लेते हैं। तो ये आपका हो गया कॉइल, ये आपका हो गया मैग्नेट। तो मैग्नेट को बोलता है, तो मैग्नेट में हम जानते हैं कि मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स कहाँ से प्रोड्यूस होता है, north pole to south pole, north pole to south pole. तो इसी तरह से हमारा कुछ मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स निकलेगा जो क्या करेगा, कॉइल को लिंक करेगा, ठीक है। तो बोलता है कि हमको किसी कॉइल में अगर ईएमएफ इंड्यूस करवाना है तो उसके लिए ज़रूरी चीज़ क्या है। तो ज़रूरी चीज़ क्या है कि आप लोग जब VK MEHTA बुक का रीडिंग दियोगे पहला पेज, तो उसमें लिखा है कि ईएमएफ इंड्यूस होने के लिए, किसी भी कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होने के लिए ज़रूरी चीज़ है कि उसमें क्या हो, या मैग्नेट को हम मोशन में रखें या कभी कॉइल को मोशन में रखें। इससे होगा क्या, एक को दोनों अगर स्टेशनरी रहेगा, अगर हमारा मैग्नेट या कॉइल दोनों स्टेशनरी रहेगा, बोथ स्टेशनरी, तो यहाँ पर क्या होगा, कोई चेंज नहीं होगा। तो हमारा चेंज यहाँ पर क्या होगा, ये रेस्ट पोजीशन दिखाएगा, तो इसमें कोई हरकत नहीं होगा, तो हमारा कोई ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। लेकिन अगर हम मोशन, अगर हम मैग्नेट को ही मोशन में रखते हैं या कोयल को हम स्टेशनरी रखते हैं, ठीक है, मैग्नेट को मोशन में रखते हैं और कोयल को स्टेशनरी रखते हैं तो भी हमारा बात बन जाएगा, या मैग्नेट को हम स्टेशनरी रखें लेकिन कोयल को हम क्या करें, मोशन में रखें तो भी हमारा बात बन सकता है। तो ऐसा करते क्यों है? ऐसा करने का यही रीज़न है कि हमारा जो फ्लक्स लिंकेज करेगा, ये जो इसमें फाई जो लिंक करेगा, flux linkage phi N, flux linkage का फॉर्मूला क्या होता है, फ्लक्स लिंकेज बराबर क्या होता है, एन फाई होता है, ठीक है। मतलब जितना नंबर ऑफ टर्न्स और उसमें जितना इसका जो फ्लक्स है मैग्नेटिक फ्लक्स वो इसमें लिंक करे, तो फाई एन होता है फ्लक्स लिंकेज। फ्लक्स लिंकेज सिर्फ फ्लक्स लिंकेज होने से ईएमएफ इंड्यूस नहीं हो जाएगा कॉइल में, हमारा फ्लक्स लिंकेज तो कर रहा है लेकिन फ्लक्स लिंकेज को क्या करना होगा, फ्लक्स को हमको क्या करना होगा, चेंज करना होगा, क्योंकि हम लोग फार्मूला जानते हैं कि ईएमएफ का क्या जानते हैं फार्मूला, ईएमएफ बराबर N D phi by D T minus होता है इसके डायरेक्शन के लिए, ईएमएफ के डायरेक्शन के लिए, अपोजिट डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स के। तो ये फॉर्मूला हम जानते हैं। तो इससे फाई देखिए, एन फाई हमारा क्या दिखाता है, फ्लक्स लिंकेज। तो हमारा फ्लक्स लिंकेज से सिर्फ ईएमएफ इंड्यूस नहीं हो जाएगा, हमारा ईएमएफ इंड्यूस होने के लिए ज़रूरी क्या है कि फ्लक्स जो है समय के साथ क्या करे, चेंज करे। Rate of change of flux से हमारा क्या होगा, फ्लक्स लिंकेज मतलब ईएमएफ इंड्यूस होगा कॉइल में। तो इससे ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा कि there should be change in flux linkage in the coil. मतलब हमारा जो है यहाँ पर फ्लक्स लिंकेज क्या होना चाहिए, हमेशा चेंज होना चाहिए किसी रेट से, तब हमारा कॉइल में क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो ये फॉर्मूला से आपका साबित हो गया, तो हमारा ऑप्शन राइट हो गया क्या, ऑप्शन सेकेंड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब हमारा क्वेश्चन नंबर जो है टू है। टू नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the EMF induce in a coil, जो हमारा कोई किसी कॉइल में ईएमएफ जो इंड्यूस होता है dash the rate of change in flux linkage, वो rate of change in flux linkage के किस तरह डिपेंड करता है चारों ऑप्शन में। तो देखिए हमारा वी नो डैट हम लोग फार्मूला जानते हैं फराडे का फर्स्ट लॉ से कि ई बराबर क्या होता है, ईएमएफ बराबर, ये ई जो है शॉर्ट में ईएमएफ दिखा रहा है, ठीक है, इंड्यूस ईएमएफ, तो N D phi by D T, N D phi by D T, ठीक है। तो ये ये फॉर्मूला है। तो ये फॉर्मूला में क्या बोल रहा है कि अगर किसी में कॉइल में हमारा ईएमएफ इंड्यूस करना है तो हमारा वो ईएमएफ जो इंड्यूस होता है वो कॉइल के कि डायरेक्ट किसके मतलब rate of change in flux linkage के क्या होता है। तो rate of change of flux linkage कहाँ से दिखा रहा है, यहाँ से दिखा रहा है, ई बराबर एन फाइव तो हमारा क्या है, ये है हमारा सिर्फ है, ये हमारा फ्लक्स लिंकेज है, तो ये हमारा क्या है सिर्फ फ्लक्स लिंकेज। लेकिन इसी को जब डी बाय डी टी से हम कर देते हैं तो हमारा क्या होता है, rate of change of flux linkage होता है। तो ई है क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यहाँ दिखा रहा है, D phi by D T के क्या दिखा रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दिखा रहा है। तो हमारा यहाँ से ऑप्शन क्या हो जाएगा कि जो हमारा rate of change of flux linkage है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, ई एम एफ के, या ई एम एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है rate of change of flux linkage. तो हमारा यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट वन हो जाएगा। ठीक है, आपको समझ में आएगा। तो ऑप्शन यहाँ से राइट क्या हो जाएगा, सेकेंड वाला। ये फॉर्मूला जरूरी है, किसी भी कॉइल में फ्लक्स लिंकेज का फॉर्मूला क्या होता है, मतलब ई एम एफ इंड्यूस का, कि E equal to N D phi by D T. ये बस याद रखोगे तो अभी तक दो क्वेश्चन जो हम दो क्वेश्चन किए हैं वन टू, इसी फॉर्मूला पे बेस्ड था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या बोल रहा है, the E M F induce in a coil of N turn is given by dash. क्या बोल रहा है कि जो किसी भी कॉइल में जो हमारा ई एम एफ इंड्यूस होता है तो कॉइल के जो एन टर्न होता है वो फॉर्मूला किस तरह से सेटअप करेगा। तो अभी तुरंत हम लोग डिस्कस किए हैं कि वी नो डैट, हम लोग जानते हैं कि ई एम एफ बराबर क्या होता है, किसी कॉइल में ई एम एफ जो इंड्यूस होगा वो बराबर होता है N D phi by D T, और माइनस लगेगा यहाँ पर, माइनस यहाँ पर कुछ नहीं, जो ई एम एफ इंड्यूस हुआ है कॉइल में वो अपोज दिखा रहा है डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में फ्लक्स के। तो ये फॉर्मूला हमको याद रखना है। तो इस फॉर्मूला में क्या देख रहे हैं, हमारा सटीक ऑप्शन कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन थर्ड मिल रहा है, तो ये राइट आंसर हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है, the direction of induce E M F, जो भी कॉइल में हमारा ई एम एफ इंड्यूस हुआ है उसका दिशा जो होता है, दिशा ई एम एफ जो इंड्यूस ई एम एफ का दिशा इन ए कंडक्टर या coil can be determined by, मतलब किसी कॉइल में जो हमारा ई एम एफ इंड्यूस हुआ है उसका डायरेक्शन हम कैसे पता करते हैं। तो उसका पता करने के लिए क्या है, इसको पता करने के लिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। किसी भी कॉइल में, किसी भी कॉइल में जो हमारा ई एम एफ इंड्यूस हुआ है, ई एम एफ जो हमारा किसी भी कॉइल में N D phi by D T induce हुआ है, इसको पता करने के लिए हमारा दो क्या होता है, डायरेक्शन पता करने के लिए दो, दो मेथड है, एक है लेंज लॉ और एक है क्या, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में हमारा क्या है, लेंज लॉ वाला तो ऑप्शन नहीं है किसी में, तो हमारा यहाँ दिख रहा है कि फ्लेमिंग राइट हैंड रूल वाला ऑप्शन है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा क्या, थर्ड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
अब हम लोग क्वेश्चन नंबर पे आ गए हैं फाइव पर। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोलता है, इन फिगर 9.20, 9.20 फिगर देख लो, the conductor is moving upward. Conductor को कहाँ मूव कर रहे हैं, अपवर्ड डायरेक्शन में। कंडक्टर को कैसे उठा रहे हैं, अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, अपवर्ड डायरेक्शन में मतलब ऊपर की ओर। The direction of induce EMF, तो बताइए कि उसमें डायरेक्शन कैसा इंड्यूस होगा, मतलब जो इंड्यूस होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, उसका दिशा बताना है। तो देखिए इसका सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कौन है, मैग्नेट जो है, मैग्नेट क्या है, स्टेशनरी है हमारा। मैग्नेट क्या है हमारा, स्टेशनरी पोजीशन में कैसा है, पोजीशन में हमारा कैसा है, इसको रखें स्टेशनरी इन पोजीशन रखें, ठीक है। लेकिन हमारा यहाँ जो है कॉयल, कॉयल क्या है हमारा, मोशन में है, ठीक है। कॉयल हमारा क्या है, मोशन में, मोशन को कॉयल करवा रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा ईएमएफ इंड्यूस होगा, ठीक है, यहाँ पर जो हमारा इंड्यूस होगा, जब हम दो तरह का हम लोग करवा सकते हैं, कभी मैग्नेट को, कभी हम मैग्नेट को क्या कर सकते हैं, मोशन में रख सकते हैं, कभी हम कॉयल को रेस्ट में रख सकते हैं, कहने का मतलब स्टेशनरी। दो तरह से हम ईएमएफ इंड्यूस करवा सकते हैं किसी कॉयल में। लेकिन हमारा पर जो ये केस है, यहाँ पर हमारा केस क्या दिया हुआ है कि मैग्नेट हमारा क्या है, स्टेशनरी है, और कॉयल, और कॉयल क्या है हमारा, मोशन में है। तो इस केस में जो हम निकालते हैं, इस केस में जो हमारा ईएमएफ इंड्यूस होता है कौन, जब हमारा कॉयल मोशन में हो तो जो हमारा इंड्यूस ईएमएफ होता है, इसके लिए हम उसका डायरेक्शन निकालने के लिए, इसके डायरेक्शन को पता करने के लिए, किसके ईएमएफ के डायरेक्शन को पता करने के लिए अप्लाई करते हैं क्या, अप्लाई करते हैं फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। किसका अप्लाई करते हैं, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल का अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल का अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जब आप कॉयल को, कॉयल को अपने राइट हैंड से कैरी, कैरी करो, मतलब केयर पकड़ लो, होल्ड करो, मतलब होल्ड कर लेते हैं इसको, राइट हैंड रूल में अपना होल्ड करो, तो देखो यहाँ पर से आपका मैं क्या जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ से होगा, नॉर्थ टू साइड डायरेक्शन में होगा। जब मैग्नेटिक फील्ड हमारा नॉर्थ टू साइड डायरेक्शन में होगा तो यहाँ से जब आप इसको क्या करोगे, इस कॉयल को जब फ्लेमिंग राइट हैंड में अपना कॉयल को पकड़ के देखो तो आपका जो थंब होगा यहाँ पर क्या होगा, थंब क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में होगा, होगा अपवर्ड डायरेक्शन में। तो यहाँ आपका थंब क्या देगा, डायरेक्शन ऑफ डायरेक्शन ऑफ ईएमएफ देगा, ठीक है। क्योंकि करंट क्या जाएगा, इसी दिशा में जाएगा। करंट क्या जाएगा, करंट क्या होगा, इस दिशा में जाएगा। जब हम राइट हैंड थंब रूल का जो स्क्रू ड्राइवर वाला देखेंगे तो थंब हमारा क्या जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, तो इस डायरेक्शन में करंट होगा। जब इस तरफ करंट होगा उस तरफ क्या होगा, हमारा ईएमएफ इंड्यूस होगा। ये हमारा कौन बोलता है, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल बोलता है, ठीक है। तो हमारा कहाँ से जाएगा, बी टू ए, हमारा कहाँ से जाएगा, फ्रॉम बी टू ए। जो हमारा ईएमएफ इंड्यूस होगा इस तरह से, इस केस में, इस सिचुएशन में, वो क्या होगा, EMF induce from B to A. तो यहाँ से ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, राइट सेकेंड। समझ में आया होगा आप लोग को। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर कितना पे है, सिक्स नंबर पे। सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in figure 9.23 the direction of induced EMF in the conductor A. बोल रहा है कि जो इन 9.23 फिगर देखिए, इसमें जो इंड्यूस ईएमएफ का डायरेक्शन है कंडक्टर ए में, वो क्या होगा। जो तो जो डायरेक्शन है इंड्यूस ईएमएफ का इन द कंडक्टर ए, वो क्या होगा, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो ऑप्शन तो इसका हम नहीं लिए, नहीं, नहीं लिए ना, तो इसका ऑप्शन आपको देख लेना। इसमें जो हमारा डायरेक्शन होगा इंड्यूस ईएमएफ का कॉइल ए में, कहाँ पर है कॉइल, यहाँ पर है कॉइल ए, तो इसमें जो डायरेक्शन इंड्यूस ईएमएफ का होगा वो होगा आपका अपवर्ड डायरेक्शन में। कैसे होगा, आउट ऑफ द प्लेन। क्या होगा, out of the plane, out of the plane of paper होगा, क्योंकि हमारा जो है ये कैसे मूव कर रहा है, क्लॉक वाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो क्लॉक वाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो जब हम यहाँ अप्लाई करेंगे किसको, जब हम अप्लाई करेंगे right hand Fleming, Fleming right hand rule को जब यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो आप देखोगे कि आपका जो है, जो आपका थंब का डायरेक्शन दिखाएगा वो दिखाएगा किस तरफ से, out of the plane of the paper दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन नंबर का आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा 2, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर न्यू है चैनल पर, और जो कर चुके हैं उसको धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर से आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। अगर क्वेश्चन फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 6 आपको अगर मैं पूरी तरह नहीं समझा पाया हूँ तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं फिर कोशिश करूँगा बताने का, या नहीं तो आप भी इसका मुझे सही जवाब, सेटिस-, सेटिस्फाई वाला जवाब मुझे कमेंट में प्लीज़ रिप्लाई करना, कमेंट मुझे भी करना, ठीक है।